हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो हम लोग जो वो डिस्कस कर रहे हैं प्रीवियस ईयर का paper all India Sainik school entrance examination 2020। अ, ये जो वो फॉर ninth class के लिए होगा। अ, सुबह के टाइम ही जो वो हमने अ, इस पेपर को जो वो डिस्कस करना स्टार्ट किया था। तीन चार क्वेश्चन हमने जो वो सुबह के टाइम डिस्कस कर लिए थे। अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फाइव से आगे की तरफ चलेंगे। मैथ्स से रिलेटेड जो क्वेश्चन है काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत कुछ जो वो आपको अ, जानने को मिलेगा। अगर आप किसी और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें जिसमें मैथ्स पूछा जाता है, रीजनिंग पूछी जाती है, तो भी आप इस वीडियो को जो पूरा देखिए, आपको बहुत कुछ जो वो सीखने को मिलेगा। अ, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होंगे जो जो आपके क्लियर होंगे। और अगर आप जो वो सिक्स क्लास के लिए जो वो एंट्रेंस Sainik school जो वो दे रहे हैं तो भी आप इसको देख सकते हैं, क्योंकि हम बिल्कुल बेसिक से जो वो हर क्वेश्चन को जो वो डिस्कस करेंगे। और आपको जो वो बिल्कुल आ, मतलब कि ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपने थोड़े बहुत आपने पढ़े होंगे, लेकिन आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको ये वाले क्वेश्चन भी जो वो समझ आने वाले हैं। तो चलिए फिर ज़्यादा विलंब ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव, लेकिन हम लोग जो वो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि सुबह के टाइम जो वो जल्दबाजी में जो वो हमने क्वेश्चन नंबर फोर का जो वो आंसर यहाँ पे गलत कर दिया था। इस कैमरे को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में जो वो क्या बोला था इसने, इसने बोला था कि if a number when divided by four, ठीक, कोई नंबर है जब फोर से उसको डिवाइड करते हैं तो ये बोल रहा है कि शेषफल रिमाइंडर जो वो टू और थ्री दे रहा है, ठीक है। तो इसने बोला था which one is the correct statement, तो कौन सा जो इसमें से सही है। हमने जो वो उल्टा इसको ले लिया थोड़ा सा, हमने जो वो कौन से यहाँ पे लिखा था फर्स्ट स्टेटमेंट में कि the number is not a perfect square, कि वो नंबर जो वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होना चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने जो वो परफेक्ट स्क्वायर जो नहीं है वो नंबर चेक कर लिए, ठीक है। तो हमने उल्टा चेक कर लिया, फिर जो वो कोई भी जो वो यहाँ पे आंसर नहीं निकला तो मैंने बोला था नन ऑफ these जो इसका आंसर हो जाएगा, लेकिन वो जो वो स्टेटमेंट थोड़ी सी गलत होगी। देखिए इसमें जो वो इसने बोला कि नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर। अब देखिए परफेक्ट स्क्वायर जो जो भी है, ठीक है, जो भी परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है, उसको लेते हैं जरा। जैसे परफेक्ट स्क्वायर आपको पता है टू टू जो फोर परफेक्ट स्क्वायर है, थ्री थ्री जो नाइन परफेक्ट स्क्वायर है, फोर फोर जो सिक्सटीन परफेक्ट स्क्वायर है, फिर ट्वेंटी फाइव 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 जा, ये परफेक्ट स्क्वायर सभी है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं इन नंबरों को फोर से डिवाइड करता हूँ तो देखिए क्या आ रहा है। अगर मैं फोर को फोर से डिवाइड करूँ तो यहाँ पे रिमाइंडर जो वो वन आ रहा है, ठीक है, सेम नंबर को। तो अगर मैं जब वो नाइन को जब वो फोर से डिवाइड करूँ तो फोर टू जा एट, फिर से जो वो रिमाइंडर वन आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे रिमाइंडर वन आ रहा है, ठीक है, जो परफेक्ट स्क्वायर है उनका रिमाइंडर वन आ रहा है। टू और थ्री नहीं आना चाहिए बस, अगर टू और थ्री नहीं आ रहा है इसका मतलब है ये फर्स्ट वाली जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है। तो ऐसा यहाँ पे हो रहा है, सिक्सटीन को फोर से डिवाइड करेंगे तो सिक्सटीन को फोर से देखिए रिमाइंडर जीरो आ गया, ठीक है, फोर फोर जा सिक्सटीन रिमाइंडर जीरो, ट्वेंटी फाइव को करेंगे तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, वन जो वो रिमाइंडर आ रहा है। इसका मतलब कोई भी परफेक्ट स्क्वायर लेंगे जब उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो आपका जो वो रिमाइंडर टू और थ्री नहीं आएगा, ठीक है। तो वैसे इसने बोला था कि if a number when divided by four leaves remainder two और थ्री, ठीक है, तो इसने बोला कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, वो जो वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है, तो इसलिए जो वो A will be the right answer. Next question देखिए, आज के जो क्वेश्चन है काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी कुछ जो वो यहाँ पे जो वो हम लोग डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, वैल्यू निकालनी है, यहाँ पे लिखा है जीरो पॉइंट टू थ्री जीरो फोर, फिर अंडरूट है, फिर प्लस में जो वो zero point seventeen sixty four है। वैसे डेसिमल के बाद जो जैसे वन सेवन सिक्स फोर है उसको ऐसे पढ़ेंगे वन सेवन सिक्स फोर, उसको आप जो वो एक साथ रीड नहीं कर सकते। आ, तो वैसे जो वो नीचे भी सेम है, बस यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे नीचे माइनस है, इतना सा डिफरेंस है, ठीक है। सेम होता तब तो कट जाता, ठीक है। तो प्लस माइनस का जो वो डिफरेंस है, आ, तो आपको जो वो देखने में जो वो बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि ये तो नहीं हो पाएगा, ठीक है, लेकिन ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए इसको जो वो कैसे करेंगे, आपको सिर्फ इतना पता हो इस क्वेश्चन में कि ये जो टू थ्री जीरो फोर है, ठीक है, ये कैसे पता होगा, ये जो वो परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है, सेवनटीन सिक्सटी फोर ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है। तो आपको बस इतना पता होना चाहिए था कि ये किसका परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है, किसका स्क्वायर जो वो ट्वेंटी थ्री जीरो फोर होता है, किसका स्क्वायर सेवनटीन सिक्सटी फोर होता है, ठीक है, बस इतना सा पता होना चाहिए, क्योंकि अंडरूट है तो अंडरूट का उल्टा जो वो स्क्वायर होता है, जब हम स्क्वायर में किसी चीज़ को लिख लेंगे तो अंडरूट से स्क्वायर कट जाता है। तो मैं जो वो इसको थोड़ा सा चेंज करके ऐसे लिख सकता हूँ, जब मैं अंडरूट जो वो मैंने वैसे ही रहने दिया, ठीक है, मैं एक को सॉल्व करता हूँ, बाकी आपको पता है वैसे जो वैसे ही सभी सब सॉल्व होंगे। जैसे मैंने लिखा टू थ्री जीरो फोर और नीचे जो वो डेसिमल के बाद यहाँ पे देखिए फोर डिजिट है, तो यहाँ पे वन के बाद जो वो फोर जीरो मैंने लगा दी। कुछ इस तरह से जो मैं सभी को लिख लूँगा, ठीक है, इसको भी और इसको भी, सभी को, नीचे वाले को भी। अब देखिए आपने क्या करना था, अब आपको पता है ये किसका स्क्वायर है, ये आपको पता होना चाहिए था पहले से। अगर नहीं पता है तो आपको कुछ स्क्वायर जो वो, मैं बोलता हूँ कि अगर आप जो वो जैसे किसी एग्जाम को देने वाले हैं तो आपको जो वो कम से कम फिफ्टी तक जो वो स्क्वायर आपको लर्न करके जाने हैं, ठीक है। आपको जो वो एकदम से पता चल जाएगा कि ये स्क्वायर है कि नहीं है, ठीक है। जैसे लास्ट में जो आपको बताया फोर है तो इसका मतलब स्क्वायर हो सकता है, ठीक है, होगा। तो एज वो किसका स्क्वायर है, ठीक है, देखिए फाइव फाइव जो होता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो इसका मतलब है कि पच्चीस सौ, ठीक है, मतलब कि टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ये किसका स्क्वायर हुआ फिफ्टी का, ये तो कम है, ठीक है, टू थ्री जीरो फोर जो वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से कम है, इसका मतलब है कि पिछला नंबर होगा कोई, तो ये जो वो किसका है एट एट या सिक्सटी फोर, तो फोर आ रहा है वंस प्लेस पे, इसका मतलब फोर्टी एट का हो सकता है, तो फोर्टी एट का ही जो वो स्क्वायर है, तो इसकी जगह मैंने लिखा फोर्टी एट का स्क्वायर, और आपको पता है कि यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे फोर जीरो होनी चाहिए थी, मैंने तीन ही लगाई, ठीक है, डेसिमल के बाद फोर डिजिट है तो चार जीरो यहाँ पे लगी, ठीक है, और फोर जीरो किसका स्क्वायर होता है, ठीक है, दस हज़ार किसका स्क्वायर होता है, हंड्रेड का। जब मैं हंड्रेड को हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई करूँगा तो आ जाएगा फिर वन के बाद फोर जीरो, मतलब कि टेन थाउजेंड। तो यहाँ पे नीचे मैं हंड्रेड लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ हंड्रेड का स्क्वायर। ऊपर जो वन रूट था तो यहाँ पे जो वो कुछ इस तरह से फिर जो वो आ, मैं ऐसे लिख सकता हूँ फोर्टी एट का स्क्वायर का अंडरूट और यहाँ पे हंड्रेड का स्क्वायर के ऊपर यहाँ पे अंडरूट, अंडरूट दोनों के ऊपर आ गया, स्क्वायर से अंडरूट कट गया, यहाँ बचा फोर्टी एट ओवर हंड्रेड। देखिए यहाँ पे क्या बचा फोर्टी एट ओवर हंड्रेड। तो जब हमने इसको सॉल्व किया तो यहाँ पे आया फोर्टी एट ओवर हंड्रेड। अब वैसे ही बिल्कुल सेम आपको सेवनटीन सिक्सटी फोर का पता होना चाहिए कि ये जो वो फोर्टी टू का स्क्वायर है, तो इसकी जगह बिल्कुल वैसे आ जाएगा फोर्टी टू ओवर हंड्रेड और नीचे बिल्कुल सेम फोर्टी एट ओवर हंड्रेड और यहाँ पे बीच में प्लस है और यहाँ पे बीच में माइनस है, फोर्टी टू ओवर हंड्रेड। अब आप देखेंगे ध्यान से तो आप पाएंगे यहाँ पे कि आपको जो वो कुछ ऐसे नंबर हैं जहाँ पे लाइक फ्रैक्शन है, देखिए हंड्रेड जो वो नीचे है, ठीक है, इसका मतलब है कि एलसीएम लीजिए, ऊपर अलग से एलसीएम लीजिए, नीचे अलग से लीजिए। तो ऊपर मैंने एलसीएम लिया तो यहाँ पे आ गया हंड्रेड और ऊपर क्योंकि लाइक फ्रैक्शन है तो फोर्टी एट बीच में प्लस है, forty eight plus forty two हो जाएगा, तो forty eight plus forty two, और यहाँ पे नीचे जो वो हंड्रेड आ जाएगा एलसीएम इसका भी, और यहाँ पे forty eight minus forty two है, तो यहाँ पे forty eight minus forty two. आपने पढ़ा होगा जब इस फॉर्म में होता है ए अपॉन बी अपॉन में सी अपॉन डी, तो नीचे वाले से नीचे वाला कटता है अगर कट रहा हो, और ऊपर वाले से ऊपर वाला कट जाता है, तो नीचे वाले से नीचे वाला हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, ठीक है। ऊपर क्या बचा देखिए, फोर्टी एट और फोर्टी टू जो वो कितना होता है, फोर्टी एट और फोर्टी टू जो वो मेरे ख्याल से होता है नाइन्टी, ठीक है, नाइन्टी होता है, तो यहाँ पे आ गया नाइन्टी, और नीचे जो वो क्या आ गया, मैं वाइट से लिख रहा हूँ, यहाँ पे आ गया इसको प्लस करके जो वो यहाँ पे आ गया नाइन्टी, और नीचे माइनस किया तो मेरे ख्याल से आ जाएगा सिक्स, ठीक है, सिक्स से नाइन्टी कट जाएगा, फिफ्टीन सिक्स होता है नाइन्टी, तो फिफ्टीन आ गया आंसर, ठीक है। कुछ इस तरह से जो वो इस क्वेश्चन को करना था, फिफ्टीन, अच्छा फिफ्टीन है नहीं, हाँ अच्छा पीछे वाले ऑप्शन में होगा, yes A will be the right answer, ठीक है। कुछ इस तरह से जो वो इसको करना था, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, काफ़ी इंटरेस्टिंग था, मतलब देखने में जो आपको लग रहा है खतरनाक वाला क्वेश्चन होगा, लेकिन आपको स्क्वायर पता होना चाहिए इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये काफ़ी इससे भी अच्छा क्वेश्चन है। Three number are in the ratio two three and four, the sum of their cubes. देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है कि तीन नंबर है वो जो वो इस रेशो में है, two ratio three ratio four, और उसने बोला कि इनका जो क्यूब करने पर जो सम आएगा वो आएगा thirty three thousand nine hundred fifty seven. तो इसने बोला वो नंबर जो वो कौन कौन से होंगे, ठीक है। मैं इसको जो वो थोड़ा सा व्हाइट बोर्ड पे जो वो बताता हूँ क्या क्या क्वेश्चन था। व्हाइट बोर्ड कहाँ चला गया, देखिए तीन नंबर जो इसने बोला रेशो में जो कौन कौन सी रेशो है, two ratio three ratio four. तो मैंने जो वो नंबर को मान लिया क्योंकि नंबर तो ये नहीं होंगे, कुछ ना कुछ कॉमन जो इन तीनों के साथ होगा। इसका मतलब है पहले नंबर को मान लिया मैंने टू एक्स, एक्स मान लिया मतलब इसके साथ, और इसका क्यूब करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरे नंबर को मान लिया मैंने थ्री एक्स, और चौथे तीस सॉरी तीसरे नंबर को मान लिया फोर एक्स, और क्योंकि इसने बोला है इनका सम बट इनसे पहले जो इसका क्यूब, तो क्यूब मैंने कर लिया, सम मैंने प्लस कर लिया बीच में, ठीक है। इसने बोला कि इसका क्यूब और सम करने पर जो कितना आ रहा है thirty three thousand nine hundred fifty seven, ठीक है। बस इसको सॉल्व करना था, आपका आंसर आ जाएगा यहाँ से। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकलेगी फिर आंसर आएगा। अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो टू टू जा, देखिए जो थ्री है यहाँ पे क्यूब है, ये इन दोनों के साथ जो वो आ जाएगा टू टू जा फोर टू जा सिक्स हो जाएगा, टू टू जा फोर, फोर टू जा सिक्स, तो यहाँ पे आ गया सिक्स एक्स की क्यूब, और यहाँ पे आ गया थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे आ गया ट्वेंटी सेवन एक्स की क्यूब, यहाँ पे आ गया फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर एक्स की क्यूब, तो बिल्कुल वही आंसर है थर्टी थ्री नाइन, ये तो आगे वैसे ही रहेगा, ठीक है, राइट हैंड साइड वैसे ही रहेगी। अब यहाँ पे इनको सबको प्लस कर लीजिए, क्योंकि एक ही यूनिट है सभी का, यूनिट मतलब ऐसे याद रख लो कि एक्स क्यूब है सबके पास, तो इन सबको प्लस कर लो, sixty four twenty seven and six, तो इनको प्लस करेंगे तो मेरे ख्याल से आ जाएगा सेवन और four eleven, eleven and six, eleven और सिक्स कितना होता है। अ, अच्छा यहाँ पे मैंने एक गड़बड़ कर दी। देखिए यहाँ पे टू टू जा फोर, फोर टू जा एट होता है, मैंने सिक्स कर लिया, फोर टू जा फोर, फोर टू जा सिक्स कर दिया मैंने गलती से, देखिए क्या गलती हो रही है यहाँ पे, एट आ जाएगा, ठीक है। तो जब इसको प्लस करेंगे तो सिक्सटी फोर, ट्वेंटी सेवन और एट, तो सेवन और फोर जो वो होता है इलेवन, इलेवन और एट नाइन हो जाएगा, तो यहाँ पे बन गया नाइन्टी नाइन। तो नाइन्टी नाइन जो वो एक्स क्यूब हो गए, और इक्वल टू वही है नंबर हमारा, ठीक है। जब मैं एक्स क्यूब यहाँ से निकालूंगा तो ये नंबर ये नाइन्टी नाइन जो वो नीचे डिवाइड हो जाएगा, तो thirty three nine fifty seven divided by ninety nine. और जब मैं इसको जो वो डिवाइड करूँगा इससे, तो आपको पता है कि नाइन्टी नाइन का टेबल जो वो कैसे चलेगा। नाइन्टी नाइन देखिए थ्री से जाएगा क्योंकि थ्री हंड्रेड कुछ समथिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, जब इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पे आ गया फोर और आगे बचेगा फिर से थ्री, ठीक है। तो थ्री फोर थ्री आ गया और थ्री फोर जैसे ही आया आपके दिमाग में जो वो एकदम से आ जाना चाहिए कि एक्स क्यूब आ रहा है थ्री फोर थ्री, तो इसका मतलब है कि एक्स की वैल्यू कितनी होगी। ये जो थ्री फोर थ्री है किसका क्यूब है, थ्री फोर थ्री सेवन का क्यूब है, तो एक्स की वैल्यू जो वो कितनी आ गई, सेवन आ गई। अब आपको जो वो एक एक करके इसकी वैल्यू पुट करनी है। देखिए एक्स की वैल्यू सेवन आ गई, मैंने इरेज कर दिया इसको। हमने माना था टू एक्स, हमने माना था थ्री एक्स और हमने माना था फोर एक्स। जब एक्स की वैल्यू जब वो हमारे पास सेवन आ गई, ठीक है, तो सेवन पुट करिए अब यहाँ पे, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। तो जिस ऑप्शन में जब वो fourteen, twenty one, twenty eight होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है, fourteen, twenty one, twenty eight. देखते हैं कहाँ जैसे हमारा option fourteen, twenty one and twenty eight, C will be the right answer. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था वैसे ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the least square number divisible by each one of eight, nine and ten. ये जो वो इससे भी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन को जो वो कैसे करना है, देखिए ये मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा। देखिए एट नाइन एंड टेन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसने बोला लीस्ट कॉमन मल्टीपल नहीं, ये बोला लीस्ट स्क्वायर नंबर, ठीक है। लीस्ट नंबर तो निकालना है लेकिन वो स्क्वायर भी तो होना चाहिए। स्क्वायर का मतलब क्या है? स्क्वायर का मतलब है जैसे मैंने लिखा forty nine, forty nine is seven का स्क्वायर, ठीक है, फोर्टी नाइन सेवन का स्क्वायर है। अगर मैं लिखूँ सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर फोर का क्यूब है, ठीक है। तो ऐसे जो वो क्यूब और स्क्वायर जो वो आपको पता होना चाहिए, लेकिन वो जो नंबर निकालना है जो इन तीनों का जो वो लीस्ट नंबर होगा कॉमन, वो जो वो परफेक्ट स्क्वायर भी होना चाहिए, ठीक है। तो इन चारों में से कौन सा होगा? तो सबसे पहले तो जो भी हमारे पास नंबर है इनका जो वो एलसीएम तो निकालना पड़ेगा एट नाइन और टेन का। तो मैं जो वो साइड में निकाल लेता हूँ eight nine and ten white board पर। तो आपको पता है एलसीएम कैसे निकालते हैं, एट हो गया, नाइन हो गया, टेन है। इसका मैं लास्ट में ट्रिक बताऊंगा कैसे इसको सॉल्व करेंगे। देखिए सबसे पहले तो टू से कर लेते हैं। तो टू से किया, यहाँ पे आया फोर, यहाँ पे आया, यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, नाइन नहीं आएगा, यहाँ पे आ जाएगा फाइव, ठीक है। फिर से टू से करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा टू, यहाँ पे नाइन नहीं जाएगा टू से, यहाँ पे फाइव भी नहीं जाएगा। फिर से टू से करते हैं, टू को खत्म करते हैं, टू की जगह वन आ गया, यहाँ पे नाइन आ गया, यहाँ पे फाइव आ गया। फिर थ्री से जाएगा, थ्री थ्री जो वो हमारे पास यहाँ पे आ गया, थ्री थ्री जा नाइन, यहाँ पे आ गया फाइव। तो यहाँ पे फिर ये थ्री आ जाएगा, फिर एक बार फाइव आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जो वो हमारे पास आ गया two multiply by two multiply by two multiply by three multiply by three multiply by five. अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और fifteen, twenty four and fifteen जो वो मल्टीप्लाई करके आ, हमारे पास आता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, ये क्या हो रहा है ट्वेंटी फोर, इसको साइड में करते हैं, क्या हो रहा है twenty four and fifteen, fifteen four जा सिक्सटी सिक्स, फिफ्टीन टू जा थर्टी और थर्टी सिक्स, थ्री सिक्सटी आ रहा है। आ, तो इसको मल्टीप्लाई करके थ्री सिक्सटी आ रहा है, लेकिन three sixty is not a perfect square. आपको कैसे पता चलेगा कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर कैसे होगा? जब आपके पेयर जो वो दो दो बनेंगे, जैसे यहाँ पे जो वो टू के जो वो दो पेयर बन गए, ठीक है, तो ये काम बन गया, ठीक है। यहाँ पे थ्री के भी दो जो वो मिल गए हमें, ठीक है, थ्री का भी एक पेयर मिल गया, तो ए भी जो वो ठीक हो गया, ठीक है। लेकिन ये जो टू है ए जो वो हमारे पास अकेला बचा और ये जो फाइव है ए जो वो अकेला बचा, इसका मतलब है कि यहाँ पे आपको जो वो एक और फाइव चाहिए, एक और जो वो आपको यहाँ पे फाइव चाहिए, ठीक है, ए फाइव चाहिए एक और, और आपको जो वो यहाँ पे इस टू के साथ जो वो एक और टू चाहिए, और फाइव और टू चाहिए तो फाइव और टू का मतलब होता है टेन चाहिए, five two five multiply by two ten चाहिए, तो मतलब कि थ्री सिक्सटी नहीं, थ्री सिक्सटी को टेन से और मल्टीप्लाई करिए तो थ्री सिक्स जीरो जीरो हो जाएगा, थर्टी सिक्स हंड्रेड। तो thirty six hundred will be the right answer. Thirty six hundred देखिए कहाँ पर है, सी ऑप्शन में जो वो थर्टी सिक्स हंड्रेड है। अच्छा क्वेश्चन था वैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। इसने बोला है कि कोई नंबर जो वो यहाँ पे लिखा है one four eight one zero one, फिर लिखा है ए, बीच में लिखा है ए देखिए छोटा सा, और जीरो नाइन फाइव। इसने बोला इसे मल्टीपल ऑफ इलेवन। इसने बोला कि ये जो इलेवन का मल्टीपल है, ठीक है। इसने बोला जब तो अगर ये इलेवन का मल्टीपल है तो A is a digit, A जो वो यहाँ पे एक डिजिट है, तो वैल्यू ऑफ ए निकालनी है। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, डिविजिबिलिटी रूल से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपको इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल से वो पता होना चाहिए। जब कोई नंबर इलेवन का मल्टीपल होगा तो इसका मतलब है कि वो नंबर इलेवन से डिविजिबल होगा, सीधी जैसी बात यही है। और इलेवन का जो डिविजिबिलिटी रूल है वो बोलता है कि इवन और ऑड नंबर को जो वो आपस में माइनस करके, इवन और ऑड नंबर नहीं, इवन और ऑड प्लेसेस वाले जो नंबर है उनका सम करके और फिर डिफरेंस निकाल करके या तो जीरो आए या तो इलेवन का मल्टीपल आए, तो जो वो रूल बोलता है कि वो इलेवन से डिविजिबल होगा। बस यही लॉजिक जो हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। देखिए सबसे पहले तो ऑड नंबर को देखते हैं। यहाँ पे ऑड नंबर वन है, फिर एट है, ठीक है। तो मैंने लिख लिया वन प्लस एट, फिर ऑड नंबर यहाँ पे जीरो है तो जीरो तो प्लस करने की बात है नहीं, यहाँ पे ए है तो ए जो वो हम बाद में देखेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे नाइन है, यस नाइन है, प्लस नाइन, यहाँ पे भी नाइन, ठीक है। तो यहाँ पे एट और वन हो गया नाइन, नाइन और नाइन हो गया एटीन, एटीन बन रहा है और प्लेसेस वाले नंबरों को प्लस करके <coughs> सॉरी एटीन बन रहा है। अब इवन वाले को देखते हैं, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे वन है, फोर प्लस वन, ठीक है, और एक और वन है, even places two four six eight ऐसे। यहाँ पे जीरो है, जीरो तो काम का है नहीं, फाइव है, फाइव को प्लस करते हैं, जीरो प्लस करेंगे तब तो वैसे है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया फोर एक सिक्स, फोर सॉरी फोर एक फाइव और वन सिक्स, सिक्स और फाइव होता है इलेवन, तो यहाँ तो इलेवन बन रहा है। अब आप देखिए ध्यान से कि इसने जो वो बोला है कि यहाँ पे ए की जगह क्या रखें, तो देखिए ए की जगह ए जो वो, क्योंकि यहाँ पे अगर इसमें होता इवन प्लेसेस पर होता तो इलेवन का जो वो मैं इलेवन में जो वो मैं सेवन प्लस करता और एटीन बना देता और एटीन में से एटीन माइनस करके डिफरेंस जीरो आ जाता, तो मैं बोलता कि इलेवन से ये डिविजिबल है। लेकिन इसमें जो वो ए नहीं प्लस करना है, आपने जो इसमें प्लस करना था, क्योंकि हमारा जो ए है जो हमने निकालना है वो जो वो ऑड प्लेसेस पर है। इसका मतलब है एटीन में आपको जो वो हम माइनस तो बीच में घुसा नहीं सकते, माइनस वन लिखा टू लिखा, ठीक है, बीच में कैसे लिख सकते हैं। यहाँ पे इसमें एटीन में प्लस करना ही पड़ेगा कुछ ना कुछ, तो एटीन में मैं क्या प्लस करूँ कि वो इलेवन का मल्टीपल हो जाए। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे क्योंकि इवन प्लेसेस वाले नंबरों को इलेवन जो वो बन रहा था प्लस करके, तो इलेवन में से मैं मतलब कि किसको मैं इलेवन में से माइनस करूँ, छोटे से छोटा नंबर, कि वो जो वो इलेवन का मल्टीपल हो जाए। अब जीरो तो नहीं आ सकता, ठीक है, जीरो तो नहीं आ सकता क्योंकि हमारे पास एटीन है, तो हमारे पास ट्वेंटी टू होना चाहिए फिर, क्योंकि ट्वेंटी टू को इलेवन से माइनस करेंगे तो हमारे पास इलेवन बन जाएगा। मतलब कि एटीन को मैं एटीन में मैं क्या प्लस करूँ कि ट्वेंटी टू हो जाए, तो eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, four जो वो प्लस करना पड़ेगा। तो ए की जगह अगर मैं फोर रखूँगा तो डिफरेंस वो इलेवन बनेगा, इसका मतलब है वो इलेवन से डिविजिबल होगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, four be the right answer, B जो वो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। आई होप कि आपको ये आ, समझ आया होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन जो वो और भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इसने बोला कि वैल्यू ऑफ ए और बी निकालना है आपको। यहाँ पे कुछ पैटर्न ऐसे मल्टीप्लाई में जो लिखा हुआ है, आ, तो मैं थ्री को किस नंबर से यहाँ पे मल्टीप्लाई करूँ कि नंबर वही बने यहाँ पे, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए वो एक एक लेकर के देखते हैं। अगर मैं यहाँ पर थ्री को वन से मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है, तो थ्री वन जा थ्री आता है, मतलब कि ये जो यहाँ पे वन है यहाँ पे थ्री आ रहा है, तो ये तो नहीं चलेगा क्योंकि यहाँ पे अगर ए है तो यहाँ पे बी आना चाहिए। कुछ इस टाइप का जो वो आपने चेक करना था। तो मैं थ्री को किससे मल्टीप्लाई करूँ, टू से देखते हैं, थ्री टू जा सिक्स, टू यहाँ पे रखा तो यहाँ पे सिक्स आ रहा है, गलत बात होगी, सेम नंबर बनना चाहिए। थ्री रखता हूँ, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, तो यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे नाइन बना है, नहीं काम नहीं कर रहा है, ठीक है। फोर देखते हैं, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यहाँ पे फोर तो यहाँ पे टू आ जाएगा, गलत बात है, सेम आना चाहिए। थ्री फाइव जा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यस ये काम कर गया यहाँ पे, ठीक है। तो और भी देखेंगे, और जो वो काम तो नहीं कर रहा है कुछ, थ्री सेवन जा जो वो तो नहीं काम कर रहा है, थ्री सेवन और ठीक है, तो मेरे ख्याल से थ्री फाइव जा, थ्री फाइव जा, तो यहाँ पे फाइव, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो यहाँ पे भी फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो मैं फिर से लिख लेता हूँ यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे फाइव लिखता हूँ तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव, ठीक है, क्योंकि थ्री फाइव जा फिफ्टीन और एक जो वो आगे चला जाएगा, ठीक है, एक कैरी आगे फॉरवर्ड हो जाएगी। अब देखिए फिर से अगर मैं थ्री को अब किससे मल्टीप्लाई करूँ, अच्छा सॉरी, यहाँ पे जो वो क्योंकि दो नंबर है और बीच में मल्टीप्लाई है, ठीक है, दो नंबर है और बीच में मल्टीप्लाई। अच्छा इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी सोच सकते थे क्योंकि आ, करना तो पहले तीन से ही पड़ेगा, ठीक है, करना तो आपको तीन से ही पड़ेगा पहले, आ, लेकिन यहाँ पे बात यह है कि आ, ये जो हमने पहले वाला लॉजिक लगाया ये बिल्कुल सही है, क्योंकि अगले वाले में बी से करेंगे तब तो यहाँ पे जीरो लिखेंगे तो फाइव तो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मतलब है कि ए जो वो फाइव होगा, तो जिस ऑप्शन में ए जो वो फाइव होगा उसको जो वो सही मान लेंगे। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे ए जो वो फाइव है, यहाँ पे भी ये फाइव है, लेकिन यहाँ पे ए दोनों ही जो वो एलिमिनेट हुए अभी, ए दोनों जो वो बच गए, ठीक है। अब आप क्या करेंगे ऐसा आ, कि देखिए एक ही ऑप्शन बचा है, अगर बी को मैं टू मानता हूँ और बी को पाँच मानता हूँ <clears throat> तो जो आप चेक कर लीजिए, ठीक है, बी को पाँच या टू मानता हूँ तो जो आप ऐसे चेक कर सकते हैं। तो मैं जो वो एक बार जो वो फर्स्ट वाले को लेकर के चेक कर सकता हूँ कि फाइव और टू लेकर के, बी को टू लेकर के, कि क्या यही बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा बी की जगह टू, तो टू ए को माना था मैंने फाइव, टू फाइव, तो टू थ्री, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करके चेक करते हैं ये जो वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव आ गया, एक आगे फॉरवर्ड, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स सेवन, ठीक है, मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव टू जा होता है फिफ्टी, तो यहाँ पे आ गया fifty seven and five, fifty seven five, तो ए जो वो फाइव ही माना था हमने, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ए जो वो फाइव होगा, बी जो वो टू होगा। देखिए ऐसे जो आप इसको कर सकते थे बड़े आराम से, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था।
नेक्स्ट है find the value of Z. Z की वैल्यू आपने बतानी है और number which is the number is divisible by nine. ये डिविजिबिलिटी रूल है नाइन का। देखिए नाइन और थ्री का बिल्कुल सेम है। ये बोलता है कि जब सम ऑफ डिजिट वो तीन से डिविजिबल हो तो आप बोलिए कि तीन से वो नंबर डिविजिबल है। अगर सम ऑफ डिजिट वो नाइन से डिविजिबल हो तो आप बोलिए कि नाइन से वो नंबर डिविजिबल है। तो यहाँ पे नाइन के लिए है तो जेड में मैं ऐसा क्या पुट कर दूँ कि नाइन से वो नंबर डिविजिबल हो जाए। देखिए पहले तो सम कर लीजिए, फोर प्लस सेवन, ठीक है, फोर और सेवन को प्लस किया, वन भी है, यस वन भी है, और जेड को मैं बाद में देखता हूँ, और यहाँ पे एट, इन सबको प्लस किया, जेड को छोड़ दिया, एट और वन हुआ नाइन, सेवन और हुआ इलेवन, इलेवन नाइन ट्वेंटी, ट्वेंटी में मैं क्या प्लस करूँ कि वो नाइन से डिविजिबल हो जाए। तो नाइन के टेबल में नाइन टू जा एटी, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन होता है, तो सेवन प्लस करिए, खत्म बात, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो C will be the right answer, ठीक है। बाकी क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो वो लग रहे हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है वैसे। अगर आप जो वो साथ साथ में कैलकुलेशन भी करेंगे तब जो वो आपको मज़ा आने लगेगा और आप खुद जो वो ऐसे क्वेश्चन जो वो ढूंढेंगे और काफ़ी जो वो आपको सीखने को मिलेगा। जब आपको जो वो इंटरेस्ट इन क्वेश्चन में जो वो बनेगा तभी जो वो करने का मज़ा आएगा, ठीक है। तो okay, thank you, bye bye, good night.